फ्रेंड्स, आज हम करते हैं क्लास टेंथ का जो चैप्टर है स्टैटिस्टिक्स, उसकी Exercise 14.3 है जो कि मीडियन फाइंड करने की है। तो मीडियन फाइंड करने के लिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये दिया हुआ है। ये क्वेश्चन है फर्स्ट। इसमें फर्स्ट तो इंटरवल है, इसे क्लास इंटरवल बोलते हैं। सेकंड में जो लाइन है नंबर ऑफ कस्टमर्स लिखा है, इसे फ्रिक्वेंसी बोलते हैं, एफ आई है। इनका सम भी ऊपर दिया हुआ है 68 है, सम करके भी देख सकते हैं 68 आ जाएगा। फ्रेंड्स, मीडियन निकालने के लिए सबसे पहले हमें सी एफ फाइंड करनी पड़े, फाइंड करनी पड़ेगी। C F means cumulative frequency. Cumulative frequency क्या है? सिंपल सी बात है, जहाँ पहले 4 है तो 4 लिख दिया, 4 के में 5 ऐड कर दो, 4 5 9, 9 में 13 ऐड कर दो, ये हो गया 22, 22 में 20 ऐड करो, ये हो गया 42, 42 में 14 ऐड करो, ये हो गया 56, 56 में 8 ऐड करो, ये हो गया 64, और 64 में 4 ऐड करो, ये बन गया 68। और याद रखना जो ये 68 है, यहाँ भी 68 है, ये सेम ही होगा हर एक केस में। अब मीडियन फाइंड करना है तो एन क्या दी हुई है 68, तो सबसे पहले एन बाई टू फाइंड करना है हमने। क्या फाइंड करना है? एन बाई टू। वो कितना होगा? 68 by two which is equal to 34। अब 34 सी एफ में से देखते हैं कहाँ आता है। 34 आता है 42 में, तो इसको अंडरलाइन कर दो 20 को भी और इस इंटरवल को भी। ये हमारा मीडियन, मीडियन का इंटरवल हो गया, ये मीडियन की फ्रिक्वेंसी होगी, ये मीडियम की कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी। बट यूज़ हम जो फॉर्मूला है उसमें ये कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी ऊपर वाले यूज़ करेंगे, ये सी एफ लेंगे और ये फ्रिक्वेंसी है। तो इसमें जो मीडियन वाला इंटरवल है 125 टू 145 है, इसमें लोअर जो टर्म है, जो लोअर लिमिट है 125, एल कितना है 125, एन बाई टू हमने फाइंड किया हुआ है। सी एफ कितना है? सी एफ आपको बोला था इससे ऊपर मीन्स 22, सी एफ कितना है 22। अब मीडियन का फॉर्मूला लगाते हैं हम। मीडियन क्या होता है? मीडियन is equal to होता है L plus N by two minus C F divided by F into एच, एच क्या है, जो इनमें डिफरेंस है 65 और 85 में या 85 और 120 का डिफरेंस है। एच हमारी क्या होगी, 20 है। तो फॉर्मूले में पुट करो क्या आ जाएगा, एल क्या है 125 प्लस एन बाई टू कितना है 34 माइनस सी एफ क्या है 22, फ्रिक्वेंसी कितनी है 20 और एच कितना है वो भी 20, 20 से 20 कट गया, ये 125 प्लस 34 से 22 माइनस करेंगे, 34 से 22 माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 12, और 125 को 12 से ऐड करेंगे 137 आएगा। ये मीडियन है इसका। अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या है, मीडियन गिवन है 28.5। आपको एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है जो फ्रीक्वेंसी में दी गई है। वही मेथड लगाएंगे। सबसे पहले सी एफ फाइंड करेंगे, फिर मीडियन का फॉर्मूला लगाएंगे, एक्स और वाई की वैल्यूज आ जाएगी। तो कैसे आएगी, सी एफ क्या होगा, सबसे पहले क्या है 5, यहाँ लिख लो 5, फिर आगे है एक्स, ये आ गया 5 प्लस एक्स, फिर आगे 20 है, 5 प्लस एक्स में 20 ऐड करोगे 25 प्लस एक्स, फिर 15 ऐड करोगे 40 प्लस एक्स, फिर वाई ऐड करोगे 40 प्लस एक्स प्लस वाई, फिर 5 ऐड करेंगे ये 45 प्लस एक्स प्लस वाई बन जाएगा। मैंने पिछले क्वेश्चन में भी बताया था कि जो लास्ट एंट्री होती है सी एफ में वो इसके बराबर होती है जो फ्रीक्वेंसी का सम होता है। तो सबसे पहले तो हमारे पास क्या आ गया, 45 plus x plus y is equal to क्या आ गया 60। 45 दूसरी साइड ले जाओ, एक्स प्लस वाई क्या आ जाएगा, 60 में से 45 निकालो, ये कितना आ गया 15। एक तो ये इक्वेशन मर गई। सेकंड हमें मीडियन गिवन है, मीडियन क्या है गिवन है, कितना दिया है मीडियन 28.5। अब ऊपर देखो किस इंटरवल में 28.5 आ रहा है, 20 टू 30 में, इस इंटरवल में 28.5 आ रहा है। इसके सामने फ्रिक्वेंसी क्या है 20, ये एफ हो गई, और उसके सामने जो सी एफ है, सी एफ ऊपर वाली लेनी होती है, ये सी एफ है हमारी फॉर्मूले में लगाने के लिए 5 प्लस एक्स। अब मीडियन का फॉर्मूला लगाओ, मीडियन कितना है 28.5, मीडियन का फॉर्मूला लगाएंगे, एल प्लस एल कितना है जो लोअर लिमिट है 20, 20 plus N by two, N कितना है सिक्सटी, एन बाई टू कितना हो जाएगा thirty, minus C F, C F कितना है फाइव प्लस एक्स और माइनस फाइव प्लस एक्स करेंगे ये माइनस फाइव माइनस एक्स आ जाएगा, डिवाइडेड बाय एफ, एफ कितना है ट्वेंटी, ट्वेंटी डिवाइड हो जाएगा, इंटू एच, एच कितना है, डिफरेंस कितना है जीरो से दस, दस से बीस, दस का डिफरेंस है, यहाँ क्या आ जाएगा दस, ये आ गया जीरो से जीरो कट गई, ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव है, ट्वेंटी उधर जाके माइनस हो जाएगा तो ये एट पॉइंट फाइव रह जाएगा, इज इक्वल टू थर्टी से फाइव माइनस करोगे ये आ जाएगा twenty five minus x by two. इस टू को दूसरी साइड मल्टीप्लाई करो, eight point five into two is equal to twenty five minus x. Eight point five को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव टू जो टेन, वन कैरी, एट टू जो सिक्सटीन एंड एक seventeen is equal to twenty five minus x, minus x है। अब आगे कैसे करेंगे, माइनस एक्स दूसरी साइड से जाके प्लस एक्स बन जाएगा, माइनस एक्स दूसरी साइड जाके प्लस एक्स बन जाएगा और जो ट्वेंटी फाइव है इधर ही रहेगा और सेवनटीन इधर आके माइनस हो जाएगा। ये ट्वेंटी फाइव माइनस सेवनटीन, तो एक्स कितना आ गया हमारा, ट्वेंटी फाइव से सेवनटीन निकालेंगे एट, एक्स क्या आ गया हमारा एट। अब एक्स को इस इक्वेशन में पुट कर दो, एक्स प्लस वाई कितना है फिफ्टीन, तो eight plus y is equal to fifteen, तो वाई कितना आ गया हमारा फिफ्टीन माइनस एट, फिफ्टीन से एट माइनस किया तो आंसर क्या आएगा हमारा सात। सो इस तरह एक्स और वाई की वैल्यू आ गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाकी क्वेश्चन सारे सेम ही ऐसे कर लेना। अगर कोई क्वेश्चन समझना हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। Thank you, thank you very much.